दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे Jimmy Valentine by O Henry. मैं आपको बताता चलूँ कि मैंने आपके इंग्लिश के क्लास 11 के सिलेबस को पूरा कंप्लीट कर लिया है। अगर आपको देखना है तो सिंपली ऊपर आई बटन पर क्लिक करें, आपको सभी चैप्टर्स मिल जाएंगे, वरना आप हमारे चैनल में जाएं और प्लेलिस्ट चेक करें। और दोस्तों आप हमारे चैनल को Subscribe भी कर दें, क्योंकि जब भी मैं आपके बोर्ड से रिलेटेड कुछ भी वीडियोस बनाऊंगा तो वो आपके पास पहुंच जाएगा। तो चलिए अब शुरू करते हैं। तो ये है Jimmy valentine. इसे चार साल की जेल की सज़ा हुई है। क्यों? क्योंकि दोस्तों ये चोरी करता है और इसे पकड़ा है एक डिटेक्टिव ने जिसका नाम है बेन प्राइस। तो जिमी को चार साल की सज़ा हुई है जेल में और इसका मानना है कि ये बहुत ही जल्द इस जेल से निकल जाएगा। क्यों? क्योंकि इसका अच्छा खासा सेटिंग है बड़े-बड़े लोगों के साथ। लेकिन तब भी जिमी को यहाँ पर दस महीने लग जाता है, मतलब कि ये दस महीने बाद इस जेल से निकलता है। सो अब जेल से निकलने के बाद जिमी को एक फ़कीर यानी कि एक बेगर नज़र आता है। जिमी उस बेगर को कुछ पैसे देता है और जैसे ही इसने पैसे दे दिए उसके बाद ये यहाँ से निकलता है एक रेस्टोरेंट के लिए, ताकि ये वहाँ पर कुछ खा सके। तो रेस्टोरेंट में खाने पीने के बाद ये जाता है अपने घर। घर में आने के बाद जिमी सबसे पहले अपने टूल्स को यानी कि अपने औज़ारों को देखता है। ये वो औज़ार है जिससे कि ये तिजोरियाँ तोड़ता था। तो ये औज़ार बिल्कुल पहले के जैसा है, मतलब पहले जैसे इसने अपने औज़ार को छोड़ा था अब तक बिल्कुल वैसा है। तो अब ये जिमी अपने घर से निकलता है अपने टूल्स के साथ, क्योंकि इसे चोरी करना है। तो अब ये तीन जगह चोरी करता है और चोरी करने के बाद ये यहाँ से निकल जाता है। क्यों? क्योंकि इसे डर है कि पुलिस यानी कि बेन प्राइस फिर से इसे ना पकड़ ले। अब जिमी चला गया एलमोर। तो अब यहाँ पर यानी कि जिस जिस जगह पर इस जिमी ने चोरी किया था, जहाँ जहाँ पर इसने तिजोरियाँ तोड़ी थी, वहाँ पर आकर ये बेन प्राइस फिर से इन्वेस्टिगेट करता है। इन्वेस्टिगेट करने के बाद बेन प्राइस को लगता है कि ज़रूर इन सभी तिजोरियों को जिमी ने तोड़ा है। क्यों? क्योंकि दोस्तों जितनी भी तिजोरियाँ टूटी थी वो सभी जिमी के स्टाइल में टूटी थी। एक और बात, जिमी ने यहाँ पर आकर यानी कि इसने एलमोर में आकर अपना नाम चेंज कर लिया। क्यों? क्योंकि ये चाहता है इसे कोई भी नहीं पहचान पाए। तो यहाँ पर आकर इसने अपना नाम रखा है रैल्फ डी स्पेंसर। लेकिन दोस्तों पूरी स्टोरी में मैं इसको जिमी ही कहूँगा, तो आप समझ जाना। तो जिमी अभी एलमोर में है। ये यहाँ पर सोचता है कि ये यहाँ के लोकल बैंक को लूटेगा। अगर ये ऐसा करता है तो इसके पास बहुत सारे पैसे आएंगे। तो इसके लिए ये निकल जाता है यहाँ से बैंक को लूटने के लिए। लेकिन जैसे ही जिमी इस बैंक के पास पहुंचता है तो इसे एक लड़की दिखती है। इस लड़की से जिमी को लव एट फर्स्ट साइट हो जाता है। क्यों? क्योंकि ये लड़की बहुत ही खूबसूरत है। तो अब जिमी पता लगाता है इस लड़की के बारे में। तो यहाँ बैंक के पास एक छोटा सा बच्चा है। तो जिमी अब इस बच्चे के पास आता है और इससे पूछता है कि क्या तुम्हें पता है ये लड़की कौन है?
बच्चा कहता है जी जी पता है, लेकिन मैं आपको ऐसे कैसे बता दूँ, थोड़े पैसे तो दीजिए। तो Jimmy valentine इस बच्चे को कुछ पैसे देता है। तो ये बच्चा बताता है कि ये लड़की इस बैंक के मैनेजर की बेटी है और इसका नाम है एनेबल। जिमी एनेबल से बात करता है और जब वो एनेबल से बात करता है तो इस दौरान उसे एनेबल से और प्यार हो गया, क्योंकि एनेबल बहुत ही खूबसूरत है और जिमी एनेबल से इम्प्रेस हो जाता है। कुछ दिनों के बाद जिमी सोचता है कि मुझे उस लड़की से यानी कि एनेबल से शादी करना है, लेकिन फिर इसे याद आता है अरे मैं तो चोर हूँ, मेरी शादी कैसे हो जाएगी उससे। सो ये सब सोचने के बाद जिमी बहुत ही परेशान हो जाता है और एंड में वो सोचता है कि मैं कुछ बिजनेस स्टार्ट करूँगा और मैं कुछ बन के दिखाऊँगा, तभी मैं उससे शादी करूँगा। तो दोस्तों अब यानी कि आज से जिमी ने सोच लिया वो चोरी कभी भी नहीं करेगा। तो अब जिमी सोचता है कि अरे मैं करूँ तो करूँ क्या, मुझे तो सिर्फ तिजोरियाँ तोड़नी आती थी। तो अचानक से दोस्तों इसे याद आता है कि जेल में ये जूते बनाया करता था। सो अब जिमी अपने आप से कहता है अरे हाँ मैं तो जेल में जूते बनाया करता था, तो मैं यहाँ पर भी जूते बनाऊँगा और बहुत बड़ा बिजनेस बना दूँगा उसे। तो इसी काम में दोस्तों अब जिमी लग जाता है और ये एक साल के अंदर बहुत बड़े जूते का व्यापारी बन जाता है और सोसाइटी में इसका बहुत रेस्पेक्ट है, सभी लोग यहाँ पर इसका बहुत रेस्पेक्ट करते हैं। तो अब ये क्योंकि अच्छा बिजनेसमैन बन गया है, अब इसकी शादी है दो हफ्ते बाद एनाबेल से। तो एक दिन ये जिमी सोचता है कि अरे मैं तो अच्छा बिजनेसमैन बन गया और मेरे पास जो ये औज़ार है इसका मैं क्या करूँ। तो ये सोचता है कि ये औज़ार यानी कि ये टूल्स अपने फ्रेंड बिली को देगा। जिमी बिली को एक लेटर लिखता है और उसे कहता है कि तुम आओ और आकर इसे ले जाओ। तो अब जिमी का फ्रेंड आता है और जिमी अपने इन सभी टूल्स को लेकर जा रहा है अपने फ्रेंड को देने के लिए। तो अब यहाँ पर बेन प्राइस के इन्फॉर्मर ने बेन प्राइस को पहले ही इन्फॉर्म कर दिया इन सभी चीज़ों के बारे में। तो बेन प्राइस अभी एलमोर में है और अचानक से ये जिमी के सामने आ जाता है। जिमी तो इसे नहीं देख पाता, लेकिन बेन प्राइस ने इसे देख लिया। तो अब बेन प्राइस इसका पीछा करता है। और दोस्तों अब एनेबेल के जो फादर है वो जिमी से यहीं पर मिलते हैं, मतलब कि जिमी ब्रीफकेस के साथ है, लेकिन एनेबेल के फादर उसे यहाँ पर रास्ते में मिल गए। तो एनेबेल के फादर कहते हैं कि अरे मैंने एक नया तिजोरी लाया है, चलो चलो तुम मेरे साथ चलो, मैं उसे दिखाता हूँ। तो जिमी अपने ससुर जी के साथ निकल लेता है और इन दोनों के पीछे पीछे ये बेन प्राइस आता है। ये बेन प्राइस इसलिए जा रहा है इनके पीछे क्योंकि बेन प्राइस को लग रहा है कि जिमी ज़रूर अभी चोरी करेगा। क्यों? क्योंकि जिमी का ब्रीफकेस उसके हाथ में है। जिमी अब पार्टी में पहुंच चुका है और यहाँ पर इस एनेबेल की एक सिस्टर आई है जिसकी दो डॉटर है। उसमें से एक का नाम है अगाथा, ये पाँच साल की है और एक है मैं, ये है नौ साल की। तो दोस्तों ये दोनों बच्चियाँ इस नए तिजोरी के सामने खेल रही है और अचानक से अब ये अगाथा इस तिजोरी के अंदर आ जाती है और तिजोरी के अंदर आने के बाद इसने कुछ बटन दबाए और इसने अपने आप को अंदर बंद कर लिया। मैं आपको बता दूं ये जो तिजोरी है ये उन्हीं बटन से खुलेंगे, यानी कि जो जो नंबर दबाया जाएगा उन्हीं नंबर से खुलेगा। सो अगाथा अभी तिजोरी के अंदर बंद है और ये बहुत रो रही है। मैं सभी को पार्टी में बताती है ऐसा ऐसा हुआ है। सभी लोग यहाँ पर जमा होते हैं, सभी एक एक कर कर ट्राई करते हैं इस तिजोरी को खोलने का, लेकिन कोई भी नहीं खोल पाता क्योंकि ये उसी नंबर से खुलेगा जिस नंबर को अगाथा ने टाइप किया था। तो अब यहाँ पर एनाबेल जिमी को कहती है कि अरे जिमी तुम कुछ करो ना, देखो ना क्या हो गया। तो जिमी कहता है अपने आप से, अगर मैं चाहूँ तो इस तिजोरी को कुछ ही मिनट में खोल सकता हूँ, लेकिन क्या मैं खोलूँ? अगर मैं इस तिजोरी को खोलूँगा तो यहाँ पर सभी लोगों को लगेगा ज़रूर ये चोर है, तभी इसने इतने जल्दी खोल लिया। बहुत सोचने के बाद इस जिमी के दिमाग में ख्याल आया कि अरे ये छोटी सी बच्ची है, बहुत ही मासूम है, हटाओ किसी को पता चले तो चले, मैं तो इसका जान बचाऊंगा, ये मासूम है। तो अब जिमी यहाँ से आगे बढ़ता है तिजोरी को खोलने के लिए और चुटकियों में इसने तिजोरी खोल लिया। तो अब ये यहाँ से तिजोरी खोलने के बाद अपने सूटकेस को पैक करता है। और दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया था कि बेन प्राइस बाहर में है और ये सभी चीज़ें देख रहा था एक खिड़की से। तो जिमी अब बेन प्राइस के पास आया, यानी कि जैसे ही ये गेट से निकला इसे यहाँ बेन प्राइस मिला। पीछे से एनाबेल आवाज़ लगाती है जिमी जिमी, लेकिन जिमी नहीं सुनता। और अब जिमी बेन प्राइस को कहता है कि लो तुमने मुझे रंगे हाथों पकड़ लिया, लो मुझे जेल में ले चलो। लेकिन बेन प्राइस कहता है रंगे हाथों, अरे तुमने तो कुछ नहीं किया, तुमने तो एक मासूम का जान बचाया है। जिमी कहता है लेकिन तुम तो मुझे यहाँ पर गिरफ्तार करने के लिए आए थे ना, तो लो मुझे गिरफ्तार कर लो। लिसन जिमी, हम किसी को गिरफ्तार करते हैं उसे सुधारने के लिए, लेकिन तुम तो पहले से ही सुधर चुके हो और अब तुम एक अच्छे रेप्यूटेड बिजनेसमैन हो, तो मैं तुम्हें गिरफ्तार नहीं करूंगा और मैं तुम्हें छोड़कर जा रहा हूं। और दोस्तों यहीं पर ये कहानी समाप्त होती है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये कहानी अच्छे से समझ में आ गया होगा। और हाँ दोस्तों, मेरा एक और चैनल है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप जाए और उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले।